आज हम अपना लेसन नंबर 16 स्टार्ट करेंगे और इस लेसन में हम अपने दो लेसन्स का रिव्यू देंगे, 7 और 8, ताकि हम साथ साथ लेसन पीछे वाले कवर करते जाएं और फिर हम अपने आगे के लेसन स्टार्ट करें। तो उससे पहले हम एक दफ़ा पिछले लेसन की रिव्यू एक्सरसाइज देख लेते हैं ताकि हमारा पीछे वाला लेसन भी रिवाइज़ हो जाए। पिछला जो हमारा लेसन था वो फूड से रिलेटेड था, तो हम उसमें से कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स को पढ़ेंगे। पहला वर्ड है हमारे पास तिलेश। इट्स मीन कटलरी, जो हम खाने के लिए यूज़ करते हैं। चम्मच हो गया, कोई छुरी, कांटा, प्लेट्स, ग्लास, ये सारी चीज़ें कटलरी में शामिल होती हैं। गारफू, गारफू मीन छुरी। I am so sorry, गारफू मीन होता है फोक, जिसे हम उर्दू में कांटा भी कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड है फाका, यानी नाइफ, छुरी। कुलेर यानी स्पून, चम्मच। प्रिसीजू का मतलब होता है टू नीड, यानी जो हम सेंटेंस को मिलाने के लिए हम जो यूज़ कर रहे होंगे, तो ये वो वाला वर्ड लिखा हुआ है, टू नीड। नेक्स्ट है उम और उमा। उम मीन ए और उमा मीन एन। एन हम इंग्लिश में वहाँ लगा रहे होते हैं जो वॉवल वर्ड होते हैं ए ई आई ओ यू, वहाँ पर हम एन लगा देते हैं, जैसे एन एप्पल, एन एलिफेंट, ठीक है, एन अम्ब्रेला। तो ये ए और एन का फ़र्क होता है, ये मुख्तलिफ सिचुएशंस में मुख्तलिफ सेंटेंसेस के साथ लगते हैं। लोइसा इट्स मीन टेबल वेयर, जो टेबल के ऊपर बिछाने के लिए जो चीज़ यूज़ होती होगी, टेबल वेयर। नेक्स्ट वर्ड है हमारे पास प्रातु, यानी प्लेट भी हो सकती है और डिश भी हो सकती है। तासा इट्स मीन बाउल, जिसे हम उर्दू में डोंगा भी कहते हैं। कोपू, कोपू मीन ग्लास। लास्ट हमारा वर्ड है कैनेका, इट्स मीन मग। अब हम अपने लेसन की तरफ बढ़ते हैं और इस लेसन में हम review of lesson 7 and 8 करेंगे। हमारा लेसन नंबर 7 जो था वो एनिमल से रिलेटेड था और लेसन नंबर जो 8 था वो फिज़िकल एक्सरसाइज से रिलेटेड था, तो हम दोनों उन दोनों को कंबाइन करके इस लेसन में पढ़ेंगे। हम स्टार्ट करते हैं एनीमाइश, इट्स मीन animals यानी जानवर। पहला वर्ड हमारे पास है गाटू, cat. Cow, it's mean dog. ये जो ए के ऊपर साइन है हम इस वजह से इसे एम पढ़ेंगे, ए नहीं पढ़ेंगे, काउ। नेक्स्ट वर्ड है पैसरू, इट्स मीन बर्ड यानी परिंदा। अब वो परिंदे में बर्ड में कोई भी हो सकता है। ये इंग्लिश से मिलता जुलता है एलिफेंट यानी एलिफेंट।
लियाओ यानी शेर, लायन। जिस तरह हम स्टार्स पढ़ते हैं उसमें लियो होता है, ये भी उसी से मिलता जुलता है यानी शेर। उर्सु बेयर यानी रीछ। कैवालू हॉर्स। तीग्र यानी टाइगर, इंग्लिश से मैच करता है। तोरू बुल। टैरतरुगा यानी टर्टल, कछुआ। पोर्कू पिग, जिसे हम खिंजीर भी कहते हैं। वाका काउ। ओवाला शीप यानी भेड़। पातू डक यानी बत्तख। Now some verb related with this subjects, यानी जो हमने animals नेम पढ़े हैं उनसे हम सेंटेंस बनाने के लिए हम कुछ वर्ब्स पढ़ेंगे ताकि हम जब हम एक्सरसाइज करें तो उनको हम जोड़कर अपना सेंटेंस कंप्लीट कर सकें। कुखेर रन भागना। एंदार टू वॉक यानी चलना। सैलतार जंप यानी कूदना। डिप्रेसा यानी फास्ट तेज़। ये एडवर्ब है। आगे जब हम एक्सरसाइज करेंगे तो मैं बताऊंगी कि एडवर्ब क्या होता है। दिवागैर स्लोली यानी आहिस्ता। ये वर्ड हमारे लिए इस लेसन में न्यू है, लेकिन मैं एक शॉर्ट में भी इस वर्ड के बारे में बता चुकी हूँ। उस शॉर्ट में मैंने वर्ड यूज़ किया था आल्ता और उसका मीनिंग था टॉल यानी लंबा, लेकिन यहाँ आल्तू है तो इट्स मीन हाई यानी ऊंचा, बड़ा भी कह सकते हैं। उसी मीनिंग में आता है आल्ता और आल्तू। अब हमारे सामने एक्सरसाइज है उ कवालू, उ पोर्कू, उ तीग्र। अब हमने इसमें सूटेबल वर्ब और सूटेबल एडवर्ब लगाना है। वर्ब क्या होता है? वर्ब को हम उर्दू में फ़ेल कहते हैं यानी कोई भी काम, ठीक है। और एडवर्ब वो होता है जिसे हम इसम सिफ़त भी कह रहे होते हैं, जिसमें आप किसी चीज़ की खूबी या ख़ामी बयान कर रहे हों, वो एडवर्ब होगा। किसी भी लैंग्वेज को समझने के लिए सबसे पहले हमें ग्रामर का आना बहुत ज़रूरी होता है, जिस तरह फ़ास्ट और स्लो, ठीक है। फ़ास्ट होना अच्छी क्वालिटी में आ सकता है और स्लो होना बैड क्वालिटी में, लेकिन हम दोनों को एडवर्ब में बयान करेंगे, ठीक है। इसी तरह गुड, बैड, ब्यूटीफुल, अगली, ये सारी जो चीज़ें हैं वो एडवर्ब में आती हैं। तो अब हम इनके सामने हम मुनासिब जो कोई सूटेबल वर्ब है और एडवर्ब है वो लगाते हैं और अपना सेंटेंस कंप्लीट करते हैं।
O cavalo correr depressa. Cavalo mean हमने अभी पीछे पढ़ा था हॉर्स। वर्ब की जगह हमने लगाया correr यानी रन। भागना एक काम है, उठना, बैठना, खाना, पीना, सोना, जागना, ये सारी चीज़ें वर्ब में आती हैं। और एडजेक्टिव हमने लगाया fast. The horse is run fast, घोड़ा तेज़ दौड़ता है। हमने वर्ब का इस्तेमाल भी किया, हमने एडवर्ब भी लगाया। O porco anda devagar. Pig is walk slowly. Pig जो है वो आहिस्ता चलता है। इसमें भी हमने andar यानी वॉक और devagar इन स्लोली यानी आहिस्ता, इसमें भी वर्ब और एडवर्ब दोनों यूज़ किया तो पूरा सेंटेंस बन गया pig is walk slowly. Third है o tigre salta alto. Tiger is jump high. Salta jump alto high. चीता जो है वो हाई जंप करता है, ऊंची छलांगें लगाता है। इसमें भी वर्ब और एडवर्ब दोनों यूज़ हो गए। अब हमारे पास कुछ वर्ड हैं जो लेसन नंबर एट से रिलेटेड है और एक्सरसाइज से रिलेटेड था, फिज़िकल एक्सरसाइज। उन वर्ड्स को हम देखकर फिर हम अपने एक्सरसाइज के साथ उनको मैच करने की कोशिश करेंगे। पहला वर्ड है nadar, टू स्विम, तैरना। Dançar, डांस करना। Andar de bicicleta, to ride a bike यानी बाइक चलाना, मोटरसाइकिल उस पर सवार होना। राइड का मीन सवार होना होता है, सवारी करना, इट्स मीन चलाना। Jogar, to play, play mean खेलना। अब वो खेलना किसी भी तरह का हो सकता है, क्रिकेट खेलना, फुटबॉल खेलना, कुछ भी। ये भी हम पहले पढ़ चुके हैं। Não gosto, não mean don't, gosto like, गो अगर gosto आए तो I like, não gosto I don't like. इसी तरह adoro I love, não adoro I don't love. अब यहाँ भी इन्होंने हमें एक्सरसाइज दी हुई है। Gosto de, इधर हम एनिमल लगाएंगे, não gosto de verb लगाएंगे, वर्ब और adoro के बाद कोई एनिमल हमने लगाना होगा। Gosto de I like. अब इसके आगे हम कोई भी अपना जो पसंदीदा एनिमल है उसे लगा सकते हैं। मैं कहूँ gosto de gato, tigre, vaca, pato, कुछ भी। नेक्स्ट में उन्होंने कहा है não gosto de, कोई सूटेबल वर्ब लगाना है। अभी हमने इतने सारे पढ़े थे, भागना, रन करना, जंप करना। Não gosto de, इसके आगे हम कुछ भी लगा सकते हैं। Correr, I don't like to run, मुझे भागना पसंद नहीं है। थर्ड है adoro, I love.
अब इसकी जगह हम कुछ भी लगाएं, कोई भी एनिमल जैसे आप लगाएं। अगर मैं यहाँ यहीं यहाँ दोबारा gosto लगा दूँ, adoro gato, I love cats, या cavalos, I love horse. ठीक है, gosto de gatos, I love cats, I don't like to run and I love horse. आज का हमारा लेसन यहीं ख़त्म होता है। लेसन नंबर 17 हम अगली वीडियो में स्टार्ट करेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।